तो आप अपने घर पे किस तरीके से इंजन लगा सकते हो तो जाद कुछ हमें चाहिए नहीं होगा तो सिर्फ हमारे को थोड़े बहुत जो टूल की ज़रुवत पड़ेगी तो वह आपके हर किसी के घर में मिल जाते हैं ऐसे टूल तो चलिए शुरू करते हैं तो यह है मेरी नई साइकल तो आप जैसे की देख पा रही है फुल अभी रैप में हो रही है अभी मैंने इसको खोल के देखा नहीं क्योंकि आपके सामने में करूंगा तो बहुत जाद अच्छा रहेगा तो देगे क्रॉस का मॉड़ल है इको करके जो इसका फ्रेम साइज व 15 mm के तो यह खुलने पढ़ेंगे 1 & 2 लगाते है इसका चेंस पोकेट यह सारी चीज़े निकलती है हमारी इस बॉक्स के अंदर तो आप देख पार हो पूरी कंप्लेट किट है तो आपको बहार से कुछ लेने की ज़रूबत नहीं है तो सबसे पहले में लगाना पढ़ेगा अका चेंस पोकेट तो किक इसके प्ट्रोज यह रहा और इसके स्कुरूर यह रहे ऐग लगार ककर सबसे पहले लगाएंगा हम इसका चेंस पोकेट का लगाने के हमें चाहिए ऐसी दो ड़बड है तो एक लगेगी हमारीck के साथ एक को साथिएर और एक सेट Politics सिस्ट चे armour쉬 देख रहे हूं राकेट भी हमारा के नीचे से लगेगा ताकि हमारा जो प्राइवील है यह अच्छे से टाइट हो जाए तो तो अलाइमेंट बिल्कुल परफेक्ट है और जितना मैंने टॉर्क लगाया बिल्कुल बराबर है टॉर्क एकदम सही है तो चलते हैं अब इसको अपनी साइकल के अंदर कई साथ किट इसको मैं इसको इस पर इंस्टाल करके बताता हो किस तरीके से होगा और फिर इन्जन लगाते हैं अपना जाना चैसी के उपर तो यह है ब्रैकेट तो ब्रैकेट के साथ में लगाँगा मैं यह टेप तो इस टेप को लगाने से फायदा यह होगा जो कि सैकल के अंदर वाइब्रेशन होती है वो खतम हो जाएगी तो इधर भी लगा दे मैंने वाली टेप जैसे कि अब देख रहो तो पीछे भी लग गगई तो दोनों तरफ हो गई तो अपनी जहां तक है बहुत जादा वाइब्रेशन हमारी सैकल के अंदर से कम हो जाएगी तो चली अब इसको लगाते इस पर एंड इसी तरीके से मैंने भी लगा दी तो इंजन यहां पर मांट हो चुका है अब लगाते इसका ब्रैकेट तो ब्रैकेट को लगाने के लिए सिर्फ हमने इसको नीचे से इस तरीके से लगा देना है और यह इसके होल में जाके रुख जाएगा और इसी तरीके से इसको टाइट कर देना है तो अप लोग हमने बहार निकालना है तो प्लास की मदद से यह लोग के बाहर इसली तरीकी से आ जाएगा ये लोग मैं निकाल दे देखो इस तरीके से लोग होता है अब चेन को लगाने के लिए हमने यह जो तीन इसक्रूआ है वन टोएंट थरी इसको खूलना है तो यह अमारा कलच वाला हिस्सा ही बहार आजाएगा तो यहां से होते हुए हमारी चेन मैंने आपको लोगों को बताया है इस तरीके से जाने हैं तो तो अपनी चेन भी लग चुकी है बट अभी मैंने लोग नहीं लगाया इसका तो देखो चा바्ल को अगेगा के लिए तो यहां पर इसका बटाई आपको में अफर गज़ल चॅपड अब लगा तो इसका अफर बी। वह न्यान देख पार हें शहीन और यह चाहरी थे सब disse च्छार्च कोगानने के लिए को करने के लिए कि लिए जिए शुब्रेंब लिए घर फिर बाद में निकालनाे GU च्छाज़िक यहां पर फिक्स होगा तो चलिए इसको बहुत भी निकाली ल attain the तो कलच को लगाने के लिए सबसे पहले मैंने देखो भाई इसको घिस दिया अगर मैं ऐसे लगा रहा था यह जा नहीं रहा था तो इसको मैंने ज्यादा जोड नहीं लगा क्योंकि एल्मुनियम का पार्ट है जरा से में टूट टाड जाया है और लेने के देने हो जाएंगे तो इसके साथ में लगा लेता हम इसकी ग्रिप अगरा तो दोनों साइट की ग्रिप अगरा के साथ में साथ में कलच लग जाएगा कर दूप भॅन contratsteps के साथ में में टू हぉ लगा जाएगा के साथ में लेगा जाएगा झाल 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 और रकरण है तो सब कुछ वाहते हो गई है अब लगाना है शककार्वेटर अपना शक्रावीर कर रहा है तो सब से परें इसके इसके उपर की कैश तो इसके इंडरे इसके नोवारा घैश होगा इसके वाहिटे है तो आप बारियात के एस्टी कोईल लगाने की तो एस्टी कोईल इदर लगाऊंगा मैं तो जैसे कि आप देख पा रहे हो तो यह अपनी कोईल कुछ इस तरीके से लग जाएगी एंड जो इसके साथ में ब्रैकेट वगए रहे हैं तो ब्रैकेट वगए अभी मिल जाएंगे तो यह देखिए यह ब्रैकेट इसका तो इसके साथ में लगा दूँगा तो सीडिया में लगा दी आप करते हैं इसके कनेक्शन जैसे कि आप देख रहे हो तो इसके अंदर है एक ब्लू वायर और एक है ब्लैक वायर तो यह दोनों लगा देख घोम देख पार रहों है अनन उसके एंदर इसके के अंदर इसके अुछ लगाँए आ ब्लाक भ्ली ए जो फियनों डैड वाई तो chain cover के लिए मैं आपको बता दूँँ तो आप यहां पर एक nut देख रहे होगे तो यहां पर लगेगा हमारा and जो इसका पीछे का है तो यहां से तो यह है एक clamp तो इसके clamp की यह से मैं लगा दूँगा इस mudguard को तो इसका chain cover भी मैंने लगा दिया और देख सकते हो ये बिल्कुल भी टैर वागेरा और करहीं में लगएरा तो कोई चेन वेli लगेरा तो अब भार हीय स्की पेड 可以 on पयर में हमेशा लगाते टाहिए ये जो फिल्टर अट आधि रहा है ये में होँने वाली नोप पे यह लगा देना हमने इस वाली नोप पे तो बहुत ही ज्यादा सिंपल कनेक्शन है इसके भी तो अब लगाते हैं इसका एक्जॉस्ट तो अपना एक्जॉस्ट इसका इधर आ जाएगा एंड इसके ऊपर लगा देंगे दो इसक्रू तो लग चुका है इसका प्लग हमारा लगेगा है तो जो होल देख रहे हो अब लगा लेता है तो अब इसके बार यह आती है टेस्टिंग की आप टेस्टिंग करते हैं यह मेरे पास में 600 ml के इनके इंदर पेट्रोल और यह और जिसको मिक्स करके हम अपनी सैकल में डालेंगा और तो पेट्रोल भी कि यह इंजन लगने के बाद में किस तरीके से देख रही है तो चलिए अब देखते हैं साइकल कर आएदी करदान में बद्राएब जाएदाल चाहने करें यह खोरें में यह जाएऴे तर्या में आएदादते हैं में0 कि लेंगा लेगा में आएदडिंग बद उढ़ लेगा पेट्रोल आए트ाẫn तो इस इंजन है इसको जादा कित आपको एंज अज़ार रहेती ईसके एंजने में लगते। जो एन थे कित्या अच्छा किरने को नो ज़ी है तो इसको किने अच्छेशे करेंगी कोमदानी अज़ी। को चले गिया तो मतलब आप पहले ऐसा राता यह जो चेन है इसकी तो यह इस जो ब्रैकेट है तो ब्रैकेट में अड़ रही थी तो आप देख पा रहे हो अब बिल्कुल भी अड़ नहीं रही है एंड इवन इसके इंदर कोई अवास तलक नहीं आ रही है तो आप इसको चला आने से और अब दलता है तो इससे हो गोई है यह क्या पोरा ध्राय होता है पूरां इस तो इसके नदर oil वाग Ale वेकारा न हरा ना परताह से पैट्रोल के अंदर वानाय परता है मतलब एक लिटर के अंदर फोड़ा-सा मतलब के 12क पाऊ चाता है थória तो आप पेट्रोल two-t mix डलता है तो इससे हो गई है two-t mix से होता है क्योंकि जो two-stock engine है यह पूरा dry होता है और इसके अंदर oil बगएरा नहीं डलता है तो इसलिए इस पेट्रोल के अंदर हमें डालना पड़ता है मतलब एक लिटर के अंदर बोड़ा सा मतलब के एक पाउच आता है 10-12 रुपे का पाउच आता है तो आप इसली तरही किस उसको डाल दो कोई प्रोब्लम नहीं होने वाली इसको चला के आप कितने किलोमेटर चला सकते हो वो तो आपके पेटरोल के उपर डिपेंड करता है कि आपके टेंक के अंदर कित है तो बाइव डिपने अधियर चल रही है और कभी बढ़िया चल रही है बहुत जादा मजा अरा शेक में पर दिए आपके शाहरा है जाए वह बढ़न की सामकर आपके भी इस आपके राक्टरविए कर दो चलाने में और इसकी स्पेड कि पिल और ही है कि सकाल रही है और वह प्रणिया है वार वह पोधिया नहीं दो कि दो आधी है वह बहुत जाधा है तो कुछ लोग इंचयने दे जांद जब दा है लोग अधी जालें वेसे यार आप लोग मुझे कमेन्ट करके बताओ कि आपको सैकल कैसे लगी तो मेरेको बहुत बढ़ी है लग रही है सैकल और काफी लोगों के यह था किसके अंदर चलते में वाइब्रेशन होती है कोई मेरे को ऐसी वाइब्रेशन नहीं लगी क्योंकि मैंने इसके अंदर जो रब जो मैंने इसकी purchasing कर ये cycle की तो वो आपको मिल जाएगी मेरे दूसरे चैनल पर टेक्नोफान व्लॉक्स के अंदर लिंक दे रखा है मैंने description box के अंदर और जाओ वाली वीडियो भी देख लो काफी साही वीडियो बनाई भी है कि मैंने कहां से purchase करी मेरे को कितने की पड़ी तो बस यही था आपको वीडियो अच्छे लगए हो तो लाइक कर देना और चैनल को subscribe करें बिल्कुल मज जाना और इस वीडियो को share ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ में जो लोग confused हो गए थे कि cycle के अंदर इंजन लग पाएगा या नहीं लग पाएगा तो आप बे हिज अलाओ